आइए बात करते हैं अगले कॉलर से। नेहा जी फिर से जुड़ गई हैं हमारे साथ, स्वागत है आपका।
Thank you ma'am.
हाँ जी बताइए, सवाल करिए।
मैम मेरा सवाल ये है, मेरी एज है बत्तीस साल
ठीक है,
और मैम मुझे हर छठे महीने आयरन कैल्शियम चढ़वाना पड़ता है, खून चढ़वाना पड़ता है। मैं खाने में भी सब चीज़ें लेती हूँ जो हेल्दी फूड है, लेकिन पता नहीं कि बॉडी में क्या दिक्कत है, मेरी बॉडी अपना खून नहीं बनाती है।
ठीक है जी।
हाँ देखिए, ये भी एक बड़ी समस्या है और इस समस्या का एक निवारण भी है, अगर आप समझ लें कि मैं आपसे क्या कह रहा हूँ। देखिए, आपको रोज़ाना एक चुकंदर का जूस पीना है, एक चुकंदर का जूस पीना है दिन में। चुकंदर आप समझ गए ना, शलजम जैसा होता है और लाल होता है। चुकंदर नहीं मिले तो गाजर का जूस पीना है रोज़ाना, और उसमें आधा ग्राम गोंद मोरिंगा डालना है। गोंद मोरिंगा नकली बहुत मिलता है, असली लें, और ये सफ़ेद रंग का होता है, लाल वाला जो है वो मत लेना। और ये आप रोज़ाना करना शुरू करें, आपको बहुत फ़ायदा मुमकिन है।
जी अगली कॉलर हैं आरती भाटिया, हिमाचल प्रदेश से हमारे साथ, स्वागत है आरती जी।
हाँ जी मैम, नमस्कार जी।
जी नमस्कार।
सर मैं आरती भाटिया बोल रही हूँ हिमाचल प्रदेश से।
ठीक है।
अ, मेरे ना सिर भारी रहता है
हम्म।
और मेरे सिर में ना गिल्टियाँ हैं। एक राइट साइड है वो थोड़ी बड़ी है, दो लेफ्ट साइड है वो छोटी छोटी है।
जी
और कुछ बताना चाहेंगे डॉक्टर ने इस गिल्टीज के बारे में क्या बताया?
मेरी ना वो मैंने सिटी स्कैन भी करवाया, मेरा सिटी स्कैन नॉर्मल आया, बाकी टेस्ट करवाए हैं मेरे वो भी नॉर्मल आए हैं। वो कहते हैं कि नब्बे परसेंट बाहर है, दस परसेंट ब्रेन के अंदर है, उसकी वजह से मेरा सिर भारी रहता है। और मेरे जो सिर की गिल्टियाँ ना वो जैसे रेशा नहीं अंदर से टस टस होता वैसी होती है।
ठीक है, तो देखिए, मेथी लीजिए सौ ग्राम, सौ ग्राम मेथी, पचास ग्राम ज़ीरा और सौ ग्राम गोंद मोरिंगा। सौ ग्राम मेथी, पचास ग्राम जीरा और सौ ग्राम गोंद मोरिंगा, इसका एक ग्राम सुबह, एक ग्राम शाम पाउडर बना के आप लिया करें।
और पानी जितना पी सकें गर्म पिया करिए। पानी भी ऐसा जैसे चाय आती है ना, बिल्कुल गरम गरम और हम चुस्कियाँ लेके पीते हैं, ऐसे पानी पिया करें। और नींबू पानी अगर आपको रास आता है तो वो भी पिया करें। पैदल चला करें और एक घंटा धूप में चला करें। अगर चल सकते हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं तो एक घंटा धूप में बैठा करें, ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद हो सकता है।
आइए बात करते हैं अगले कॉलर से। हमारे साथ अविनाश हैं बिलासपुर से। स्वागत है अविनाश जी।
हाँ डॉक्टर साहब नमस्कार।
जी।
आदाब अविनाश जी।
जी मेरी प्रॉब्लम ये है कि मेरे पिताजी सिक्सटी सेवन ईयर ओल्ड हैं, सड़सठ साल, और उनको यूरिन में प्रॉब्लम होती है, यूरिन रुक रुक के आती है।
हम्म।
अविनाश जी देखिए, कई दवाएं हैं जिनके रिज़ल्ट बहुत अच्छे हैं। जिनको भी इस तरह की परेशानी ज़्यादा उम्र में होती है, वो एक नुस्खा तो ये है कि आप, एक आता है ज़ैतून का एस्टेक, एस्टेक कहते हैं रसायन को, ज़ैतून का एस्टेक, जिसे ज़ैतून का नमक हम गांव की ज़बान में कहते हैं। ये ज़रा मुश्किल से मिलता है और ये ले लीजिए और दो चुटकी में जितना आए एक गिलास पानी में मिलाकर रात को उन्हें पिलाया करें। और ज़रूरत पड़े तो दिन में भी दे सकते हैं, एक खुराक और दे सकते हैं। एक ही खुराक से शुरू करें, आप देखेंगे कि एक दो दिन में ही फ़ायदा शुरू होगा। और 100-200 ग्राम अगर आप ये ले लेंगे तो बहुत आसानी से उनको फ़ायदा होना मुमकिन है।
तो बिल्कुल अविनाश जी, फ़ायदा ज़रूर हो जाएगा, लेकिन उसके लिए नुस्खे अपना लीजिएगा। अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो हेल्पलाइन नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं 24 आवर्स कभी भी। आइए बात करते हैं अगले कॉलर से। अजमेर से हमारे साथ जुड़े हैं, स्वागत है आपका। लगता है आपसे हमारा संपर्क टूट गया है, कोई बात नहीं, परेशान बिल्कुल नहीं होना है। हम जानते हैं कि आप लोग परेशान हो जाते हैं कि हकीम साहब से आपकी लाइव बात नहीं हो पाई है या फिर आपकी कॉल कट हो गई है, तो दर्शकों प्रयास कीजिए, अगर क्या पता आपकी कॉल लग जाए, या फिर आप लोग हेल्पलाइन नंबर पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं, जहां पे हमारे एक्सपर्ट डॉक्टर्स की एक पूरी टीम बैठी हुई है जो बहुत इत्मीनान से आपकी बातें सुनती है। आप लोग सारी बातें उनसे बहुत आराम से कर सकते हैं। यहाँ पे समय का अभाव होता है, इसलिए आप लोगों से कहा जाता है कि जल्दी जल्दी अपना सवाल कीजिए और कॉपी पेन लेके बैठिए, क्योंकि नुस्खे बहुत कीमती होते हैं और अपना बहुत कीमती वक्त निकाल के आप सभी के साथ जुड़े हुए हैं हकीम साहब। आइए बात करते हैं अगले कॉलर से। जी नमस्कार, स्वागत है आपका। हेलो।
हेलो, अस्सलाम वालेकुम मैम।
हाँ जी, वालेकुम सलाम।
वालेकुम सलाम।
बताइए, नाम बताइए।
जी
जी मेरा नाम परवीना नबी है।
जी परवीना जी, सवाल आपका।
हेलो,
बताइए बच्चा, बताइए।
अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब।
जी वालेकुम सलाम। आज तो इन्होंने भी सलाम का जवाब दे दिया, बताइए।
शुक्र अल्लाह का हकीम साहब, आपसे आज बात हो पाई है।
जज़ाकल्लाह। बताइए बताइए, क्या खिदमत?
जी हकीम साहब, मेरा उम्र चौबीस साल है
हम्म
और मुझे ना वो, वो वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम है,
ठीक है।
सफ़ेद पानी।
हाँ, शादी हो गई आपकी?
नहीं सर,
ठीक है, जल्दी होने वाली है?
उसके साथ साथ पाँच आठ सालों से वही प्रॉब्लम है सफ़ेद पानी की। उसके साथ साथ छाती, नज़ला, ज़ुकाम ये भी रहता है। उसके बाद मैंने अल्ट्रासाउंड करवाई थी तो उसमें से निकला पीसीओडी, तो उसके साथ साथ डाइजेशन भी ठीक नहीं है।
ठीक
सबसे ज़्यादा परेशान हूँ घटते वजन से हकीम साहब।
ठीक है, ठीक है। अच्छा देखिए, खांसी नज़ला ज़ुकाम के लिए बाकायदा इलाज करिए। इस वक्त ऐसे लोग बहुत तकलीफ़ में हैं जिनको ये क़ुव्वत मुदाफ़ियत कहते हैं हम लोग उर्दू में, और हिंदी में कहते हैं रोग प्रतिरोधक शक्ति का कम होना, और इम्यूनिटी को इंग्लिश कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं इम्यूनिटी का कम होना। तो इसके लिए माजून आर केयर लें पाँच महीने लगातार, सुबह एक चम्मच, शाम एक चम्मच। और इसमें गर्म पानी पीना आपके लिए बहुत बेहतर है। और जो ख़वातीन को, महिलाओं को खट्टी चीज़ें पसंद है, वो इलाज के दौरान उन्हें छोड़ देना चाहिए, तो वो ठीक हो सकते हैं। और ये जो इन्फेक्शन वगैरह है, इसके लिए आप एक एक दवा आती है, कलौंजी का नमक, कलौंजी का नमक यानी एस्टेक कलौंजी या रसायन कलौंजी कह सकते हैं। आधा ग्राम आप पानी में मिला के रोज़ाना एक बार पिया करें और चंद खुराकें लेंगे तो आपका ये परेशानी भी ठीक होना मुमकिन है।
हरियाणा से नीलम हमारे साथ, स्वागत है नीलम जी।
मैम मैंने अपनी मम्मी के लिए पहले ही पूछा था, उनको अस्थमा की दिक्कत है और श्वास की भी ज़्यादा प्रॉब्लम है, बलगम बहुत आता है, हार्ट की प्रॉब्लम है ज़्यादा, तो उसके लिए माजून आर केयर मंगवाया है हमने, तो उनके साथ हार्ट की और दवाई भी ले सकते हैं क्या मम्मी?
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और उनसे चला भी नहीं जाता।
जी ठीक है।
हाँ, माजून आर केयर शुरू करिए, हार्ट की दवा उसके साथ ले सकते हैं। और एक बार को माजून आर केयर भूल जाएं, हार्ट की दवा ना भूलें। चला नहीं जाता मतलब दर्द है, तो दर्द के लिए एक बड़ा अच्छा नुस्खा है, लेकिन उनको काफ़ी प्रॉब्लम है, इसलिए आप बाद में शुरू करना, अभी शुरू ना करें। और वो है गोंद स्याह, आधा ग्राम रोज़ाना दिया करें। इनको बस एक ही खुराक दीजिए क्योंकि हार्ट के पेशेंट हैं, फिर बाद में देखेंगे। एक ही खुराक इनको फ़ायदा करेगी। और हार्ट के लिए देखिए एक बड़ा अच्छा सिरका भी है, जैतून का सिरका, तीन चम्मच सिरका विनेगर होता है जैतून का, पानी में मिला के एक गिलास पानी में रात को ज़रूर पिलाया करें। ये हार्ट का बड़ा ख्याल रखता है, ब्लॉकेज खोल देता है और ये कोलेस्ट्रॉल का दुश्मन है और ब्लड प्रेशर का दुश्मन है और बहुत सेहत का ख्याल रखता है ये। आप ये भी ले सकते हैं। एक एक करके सारे इलाज करिए मम्मी के, ताकि आपको अधिक पुण्य हो सके।
चलिए अगले कॉलर हैं नासिक से विशाल सिंह बेदी हमारे साथ। स्वागत है विशाल जी,
हाँ सर, सियाटिका पेन है मुझे, सियाटिका पेन है।
बताइए, सवाल करिए। हाँ जी,
साइटिका पेन है,
हाँ, गैस भी बनती है पेट में।
ठीक,
गैस्ट्रिक का पेन है,
हाँ हाँ,
क्या कह रहे हैं?
आपको
साइटिका पेन है, साइटिका पेन है।
साइटिका पेन, ठीक है
साइटिका जी जी
हाँ, दोनों टांगों में।
ठीक।
ठीक है ठीक है। हाँ देखिए बिशन सिंह बेदी जी, आप गौर से सुनिए मेरा नुस्खा। ये नुस्खे ने बड़े लोगों को फ़ायदा दिया। अगर आप भी असली नुस्खे तक पहुंच जाएं और लिख लें और समझ लें तो आपको भी फ़ायदा मुमकिन है। और नुस्खा बहुत आसान है। देखिए, सौंफ लीजिए 500 ग्राम और इसको पाउडर बना के रखें। सौंफ लेना अच्छी वाली, जो बारीक वाली आती है ना, एक तो मोटी सी होती है, चबाने में बड़ी मुश्किल होती है, और एक होती बारीक बारीक जो होटलों में जब बिल आता है ना उसके साथ दे देते हैं, वो वाली सौंफ लीजिए और इसका पाउडर बना के रखें। और एक चम्मच सौंफ खाइए। और ये जो गोंद स्याह आता है, एक बड़ा मशहूर गोंद है, लेकिन असली मिलना ज़रूरी है। गोंद स्याह यानी काला गोंद इसे कहते हैं। इसकी दो चुटकी पाउडर लेना है आपको, रॉ मटेरियल पाउडर बना बनाया नहीं लेना, किसी पे भी विश्वास नहीं करना तो नहीं करना। अब ये 100-200 ग्राम ख़रीद लीजिए, पाउडर बना के अलग रखिए। एक चम्मच सौंफ का पाउडर, दो दो चुटकी जितना इसमें आता है ना, दो चुटकी में ये सौंफ में मिला के खा लिया करिए। गर्म पानी पीजिए 5 बार। और ये आप अमल करेंगे तो आपकी दोनों तकलीफ़ें ठीक होना मुमकिन है।
तो बिल्कुल विशाल जी, आपकी जो दो तकलीफ़ें हैं जिनके लिए आपने अभी लाइव हकीम साहब से बात की है, नुस्खे आपको बता दिए गए हैं। अगर आप लाभ उठाना चाहते हैं, सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो सिर्फ आप लोगों को ये नुस्खे अपनाने हैं। बाकी दर्शकों, लाइव कार्यक्रम है, अगर आप लोग भी ऐसे ही नुस्खे जानना चाहते हैं रोग संबंधी जो आप घर बैठे बैठे बना सकते हैं, लेकिन कैसे बनाने होंगे ये तो जानना बहुत ज़रूरी है ना, और परहेज़ कौन कौन से करने होंगे ये भी आप लोगों को इस कार्यक्रम के माध्यम से बताए जाते हैं। तो अगर आप सीधा लाइव हकीम साहब से जुड़ना चाहते हैं तो फ़ोन उठाइए, नंबर्स पे कॉल कीजिए जो आपके सामने लगातार दिखाए जा रहे हैं। आइए इसी के साथ बात करते हैं नेक्स्ट कॉलर से। जी नमस्कार, स्वागत है आपका। हेलो, चलिए लगता है शायद आपसे भी हमारा संपर्क टूट गया है। तो दर्शकों, अगर बात करें हम अतिया हर्ब्स की, तो अतिया हर्ब्स एक ब्रांडेड कंपनी है, 500 से भी ज़्यादा इसकी फ्रेंचाइजी देश भर में है, जिसके फाउंडर, प्रमोटर और रिसर्चर हैं हकीम सुलेमान खान साहब, जो सीधा आप सभी के साथ लाइव जुड़े हुए हैं। अगर आप लोग अपने जीवन की अहमियत जानते हैं दर्शकों, अगर आप लोग अपने जीवन को एक सही दिशा दिखाना चाहते हैं, जीवन का सुखद अनुभव करना चाहते हैं और खुशियां ही खुशियां अपने जीवन में लाना चाहते हैं, तो उसके लिए सबसे ज़रूरी है आपका सेहतमंद रहना। अगर आप रोगग्रस्त व्यक्ति हैं या फिर आपका कोई रोग ऐसा है जिसका इलाज हो पाना नामुमकिन सा हो गया है, या फिर आप लोग अब ऑपरेशन कराने की सोच रहे हैं, ऑपरेशन की नौबत आ चुकी है, डॉक्टर्स ने कह दिया है सिर्फ ऑपरेशन ही एकमात्र सॉल्यूशन है, तो आप सभी से कहना चाहूँगी रुक जाइए, ठहर जाइए, एक बार हमसे जुड़िए, फिर देखिएगा क्या पता आपको ऑपरेशन ना करवाना पड़े। तो चलिए इसी के साथ कुछ और कॉलर जुड़ गए हैं, बात कर लेते हैं। जी नमस्कार, स्वागत है आपका। हेलो,
हेलो
क्या नाम है, कहाँ से बात कर रहे हैं,
जी सर हम उधमपुर से बोल रहे हैं।
आपका नाम?
मेरा नाम है भगवान सिंह।
जी भगवान जी बताइए।
सर मेरे को प्रॉब्लम है थोड़ी एक साइड में गुर्दे में दर्द होती है।
हम्म,
जी।
तो थोड़ी इन्फेक्शन भी है अंदर से कोई पस भी चलती है कभी कभी तो उसका कुछ बताइए नुस्खा।
ठीक है जी।
तो एज बता दीजिए भगवान जी।
सर मेरी एज है कोई पैंतीस साल।
ठीक है। हाँ, गुर्दे का बहुत ख्याल रखते हैं नारियल पानी। एक नारियल पानी रोज़ ख़रीदें और उसमें एक आता है नमक ज़ैतून, ज़ैतून का नमक कहलाता है, यानी एस्टेक ज़ैतून या रसायन ज़ैतून भी कह सकते हैं। सौ ग्राम ख़रीद लीजिए और ये दो चुटकी में जितना आए, यानी आधा ग्राम समझ लीजिए, आधा ग्राम आप एक नारियल पानी में डालें और रोज़ाना पी लिया करें। गुर्दे की तरफ से बेफिक्र हो सकते हैं आप। और गुर्दे पर तवज्जो ज़्यादा दिया करिए। इस दौर में गुर्दों की ख़राबी बहुत ज़्यादा हो रही है। अगर हॉस्पिटल जाओ तो ऐसा लगता है पूरी दुनिया डायलिसिस पर है। आप इस पर ख्याल करिए और रोज़ ये अमल कीजिए और पाँच बार गर्म पानी पीजिए। पाँच बार पानी थोड़ा ज़्यादा पिया करिए, ढाई लीटर करीब अगर आप पानी रोज़ पिएंगे तो आपकी ये समस्या का निवारण मुमकिन है।